नमस्कार, मैं रवि एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel science Guru Ravi में। गाइज, आप सभी को पता है 1 फरवरी से रेलवे वाले बच्चों के लिए हमने भैया एक स्पेशल बैच Biology का स्टार्ट किया था। इस बैच में हम Biology के चैप्टर वाइज MCQ question करवा रहे हैं। बेटा सबसे पहले हमने जो चैप्टर स्टार्ट किया है वो किया है Human Disease. Human Disease अर्थात मानव रोग वाला चैप्टर। और इस चैप्टर में बेटा मैंने 70 क्वेश्चन आपको करवा दिए हैं। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं 71 यानी कि 71 नंबर के क्वेश्चन से। याद रहे इस बैच का टाइम रहता है बेटा सोमवार से लेकर के शनिवार तक शाम 7 बजे, संडे का ऑफ रहता है। तो ये रहा बेटा आपकी स्क्रीन के सामने क्वेश्चन नंबर 71। देखिए भैया, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 71 की। अच्छा क्वेश्चन है बेटा, और इस प्रकार के प्रश्न मैंने आपको बहुत ज़्यादा करवाए। पिछले अगर हम 70 क्वेश्चनों के बारे में जाने तो पिछले 70 क्वेश्चन में भी मैंने आपको कम से कम इस क्वेश्चन से संबंधित 2 से 3 क्वेश्चनों में मैंने आपको जानकारी दी है। क्वेश्चन नंबर 71 कहता है कि मलेरिया परजीवी का प्राथमिक परपोषी है। आपके ऑप्शन है बेटा, ऑप्शन नंबर ए नर क्यूलेक्स, ऑप्शन नंबर है बी है बेटा नर एनाफ्लीज, ऑप्शन नंबर सी है मादा एनाफ्लीज, ऑप्शन नंबर डी है बेटा मादा क्यूलेक्स। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है rrb je में 14/12/2014 को। इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा मादा एनाफ्लीज। क्या होगा? मादा एनाफ्लीज। ये बेटा चारों के चारों ही क्या है? ये मच्छर है बेटा। और सिंपल भाषा में कहूं तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से जो मलेरिया रोग है बेटा वो किससे होता है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है बेटा सिंपल भाषा में, और ये आपके ऑप्शंस है, और ये जेई में पूछा गया क्वेश्चन है भैया। और मैंने आपको अच्छे से बता रखा है बेटा कि हर हमेशा जो मच्छर होते हैं वो बेटा कौन कौन सी बीमारी करते हैं। तो मैंने 3 प्रकार के मच्छर आपको लिखवाए थे और उनसे होने वाली बीमारी मैंने आपको बताई थी। सबसे पहले फीमेल, एक बार दोबारा से देखते हैं, फीमेल एडिज एजिप्टाई मॉस्क्यूटो, ये एक मच्छर है बेटा। और याद रखना हर हमेशा इंसानों में जो बीमारी करती है बेटा वो मादा मच्छर ही करती है, फीमेल मॉस्क्यूटो ही करती है। तो नर का तो भैया ऑप्शन ऐसे ही गलत हो जाता है। देखिए फीमेल एडिज एजिप्टाई मच्छर, मादा एडिज एजिप्टाई मच्छर, ये बेटा डेंगू करती है, यानी कि डेंगू इसी के कारण होता है। और चिकनगुनिया चिकनगुनिया, इसी के कारण होता है येलो फीवर, इसी के कारण होता है और जीका फीवर इसी के कारण होता है। ये चारों बीमारी डेंगू, चिकनगुनिया, येलो फीवर और जीका फीवर फीमेल एडिज एजिप्टाई मच्छर से ही होगा भैया। एक होती है female anopheles, female anopheles mosquito, एक ये मच्छर होता है बेटा मादा एनोफिलीज मच्छर, और इस मच्छर से होता है बेटा मलेरिया। इस मच्छर से कौन सा रोग होता है? मलेरिया, जो कि एक प्रोटोजोनल डिसीज है, जो कि एक प्रोटोजोनल डिसीज है, यानी कि प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी है। और ये चारों के चारों बीमारी बेटा वायरस डिसीज है, अर्थात वायरस से होने वाली बीमारी है। इतनी बात समझ में आ गई। एक मच्छर और होता है बेटा फीमेल क्यूलेक्स मॉस्क्यूटो, मादा क्यूलेक्स मच्छर, और इस मच्छर से होता है बेटा हाथी पांव रोग, हिंदी में कहूं तो हाथी पांव रोग, और इंग्लिश में कहा जाता है एलिफेंटियासिस, एलिफेंटियासिस या फिर फाइलेरियासिस भी आप कह सकते हो। को अगर आपको बीमारी होगी बेटा तो इन्हीं तीन प्रकार के मच्छरों से होगी, जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं भैया मुख्य रूप से। एक का नाम है फीमेल एडिज एजिप्टाई मच्छर, याद कर लीजिए। दूसरे का नाम है फीमेल एनाफ्लीज मच्छर, और तीसरे का नाम है फीमेल क्यूलेक्स मच्छर। इन तीनों मच्छरों से ही हर हमेशा बीमारी होगी, तीनों के तीनों ही बेटा फीमेल है। मक्खियों से कौन कौन सी बीमारी होती है वो भी मैंने आपको अच्छे से पढ़ा रखा है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है मलेरिया परजीवी का प्राथमिक परपोषी कौन है भैया, तो मादा एनाफ्लीज होगा। 25 अप्रैल को मलेरिया दिवस मनाया जाता है बेटा। कब? 25 अप्रैल को, 25 अप्रैल को। और ये एक प्रोटोजोनल डिसीज है बेटा। और ये इसके प्रोटोजोआ का नाम क्या है, इसके पैथोजन का नाम क्या है, इसके रोगजनक का नाम क्या है? रोगजनक वो होता है बेटा जो बीमारी को जन्म देता है, और रोगजनक को इंग्लिश में बोला जाता है पैथोजन। तो प्लाज्मोडियम है भैया, और इस प्लाज्मोडियम की प्रजाति भी मैंने आपको बताई थी, याद रखना। इसमें आरबीसी की संख्या कम हो जाती है इस बीमारी में, मलेरिया में, और डेंगू में बेटा प्लेटलेट्स की संख्या कम होती है। इतनी बात क्लियर है? पहला क्वेश्चन आपको समझ में आया, आशा करता हूं बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा। आप चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर, यानी कि क्वेश्चन नंबर 72 की ओर। चले भैया, ओके। देखिए भैया क्वेश्चन नंबर 72 की बात करते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिए। वैसे मैं आपको बता दूं बेटा, एड्स रोग के बारे में जब मैंने ये चैप्टर स्टार्ट किया था तो शुरुआत में मैंने जो आपको 20 क्वेश्चन करवाए थे, यानी कि शुरुआत की 3 क्लासों में बेटा जो मैंने आपको 20 क्वेश्चन करवाए थे वो बेटा एड्स रोग से ही संबंधित है। अगर मैं पिछली ग्रुप डी की एग्जाम उठाकर देखूं बेटा तो ज़्यादातर क्वेश्चन जो पूछे गए हैं बेटा वो एड्स रोग से पूछे गए हैं। तो एड्स को ध्यान से समझना। इस क्वेश्चन में मैं आपको एड्स के बारे में कुछ टिप्पणियां करने वाला हूं। इतनी बात क्लियर है। क्वेश्चन नंबर 72 कहता है कि निम्न में से कौन सा विषाणु जनित रोग है। आपके ऑप्शंस ये है बेटा, option number A tetanus, option number B है क्षय रोग, ऑप्शन नंबर सी है टाइफाइड, ऑप्शन नंबर डी है एड्स। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया rrb je में सेम 14/12/2014 को। तो कौन सा बेटा विषाणु जनित रोग है? तो बेटा एड्स है। विषाणु जनित रोग का मतलब होता है ऐसा रोग बेटा जो वायरस के कारण होता है, ऐसा रोग जो विषाणु के कारण पैदा हुआ है, ऐसे रोगों को कहा जाता है विषाणु जनित रोग। इंग्लिश में कहा जाता है बेटा वायरस डिसीज। इतनी बात समझ में आ गई। अब वायरस से होने वाली बीमारी कौन कौन सी है मैं आपको लिखवा चुका, बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी कौन कौन सी है मैं आपको लिखवा चुका, प्रोटोजोआ से कौन कौन सी बीमारी होती है मैं आपको लिखवा चुका, कवक से कौन कौन सी बीमारी होती है, अनुवांशिक रोगों के नाम मैं आपको लिखवा चुका, सब लिखवा चुका। लेकिन एक बार फिर रिवीजन करवा देता हूं, लेकिन आपको याद हो जाना चाहिए बेटा। इस प्रकार के प्रश्न अगर पूरे मानव रोग को उठाकर देखोगे तो 30 से 40% बेटा इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें बीमारियों के नाम पूछा जाता है बेटा डायरेक्ट, और आप याद करके नहीं जाते और आपसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन छूट जाते हैं। देखिए वायरस से होने वाले रोगों के नाम बता देता हूं मैं। Number 1 dengue, number 2 AIDS, AIDS को पहले पे लिखना था पर कोई बात नहीं है। Number 3 chikungunya, number 4 yellow fever, number 5 Zika fever, number 6 chicken pox, number 7 small pox से चेचक रोग भी कहा जाता है, दिख रहा है। नंबर 8 पर आता है भैया मीजल्स, नंबर 9 पर आता है जर्मन मीजल्स, नंबर 10 पर आता है भैया जेनाइटल हर्पस, नंबर 11 पर आता है वायरल हेपेटाइटिस, नंबर 12वें पर आता है भैया नहीं हाँ स्वाइन फ्लू, नंबर 13वें पर आता है भैया बर्ड फ्लू, नंबर 14वें पर आता है इन्फ्लुएंजा, नंबर 15वें पर आता है इबोला। नंबर 16 पर आता है निपाह वायरस, दिख रहा है 16 हो गए। 17वें पर आता है पोलियो। 18वें पर आता है रेबीज। 19 पर आता है मम्प्स और 20 पर आता है भैया कॉमन कोल्ड। अगर नहीं लिखा है तो बेटा लिख लेना, क्योंकि यहाँ से आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब देख लीजिए इनमें से कौन सा विषाणु जनित रोग है। क्या टिटनेस मैंने लिखा है क्या? नहीं लिखा है। क्या क्षय रोग मैंने लिखा है क्या? नहीं लिखा है। क्षय रोग को टीबी कहा जाता है बेटा। टाइफाइड लिखा है क्या? नहीं लिखा है बेटा। एड्स लिखा है क्या? बिल्कुल लिखा है बेटा, ये रहा दूसरे नंबर पर, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन टिटनेस, टीबी, क्षय रोग और टाइफाइड, ये तीनों बीमारी बेटा बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है, और बैक्टीरिया से होने वाली बीमारियों के नाम भी मैं आपको अच्छे से लिखवा चुका। एड्स के बारे में कुछ बता देता हूं बेटा। एड्स से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एड्स ऐसे लिखा जाता है इंग्लिश में। एड्स की फुल फॉर्म होती है बेटा एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। ध्यान से समझना मेरी बात को, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ये है बेटा एड्स की फुल फॉर्म। तो एड्स की फुल फॉर्म भी आपसे आपके एग्जाम में पूछी जाती है। एक्वायर्ड का मतलब होता है बेटा अर्जित करना। इम्यूनो का मतलब होता है इम्यून सिस्टम से, यानी कि प्रतिरक्षी तंत्र, ऐसा तंत्र बेटा जो आपको बीमारियों से बचाता है, ऐसे तंत्र को कहा जाता है इम्यून सिस्टम। डेफिशिएंसी का मतलब होता है कमी, और सिंड्रोम का मतलब होता है बेटा जब आपको बहुत सारी बीमारियों के लक्षण एक साथ देखने को मिले तो वो होता है सिंड्रोम। तो जैसे ही बेटा आपको ये बीमारी अर्जित हुई तो क्या होगा, आपका जो इम्यून सिस्टम है, आपका जो प्रतिरक्षी तंत्र है, आपको जो बीमारियों से लड़ने की क्षमता है रखता है आपका सिस्टम, ऐसा सिस्टम बेटा जो हमें बीमारियों से बचाता है, तो आपका जो प्रतिरक्षी तंत्र होता है उसकी डेफिशिएंसी यानी कि उसकी कमी हो जाती है बेटा, और जिससे क्या होता है आपको बहुत सारी बीमारियों के लक्षण आपको एक साथ देखने को मिल जाते हैं। ऐसी बीमारी को ही बेटा एड्स कहा जाता है। नहीं आया समझ में? देखो एड्स का मतलब होता, एक्वायर्ड का मतलब होता है बेटा अर्जित करना, अर्जित करना। इम्यूनो का मतलब है बेटा इम्यून सिस्टम से, इम्यून सिस्टम से यानी कि प्रतिरक्षी तंत्र से। डेफिशिएंसी का मतलब होता है बेटा कमी, और सिंड्रोम का मतलब होता है जब बहुत सारी बीमारियों के लक्षण आपको एक साथ देखने को मिल जाए तो वो होता है बेटा सिंड्रोम। तो जैसे ही आपकी बीमारी अर्जित हुई, अब ये किस किस से अर्जित हो सकती है ये बीमारी बेटा? तो मैंने आपको बेटा अच्छे से जब एड्स रोग के बारे में सिखाया था, एड्स रोग के बारे में पढ़ाया था, तो बेटा मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया था। इसलिए कहता हूं कि अगर मानव रोग वाला चैप्टर आपने नहीं पढ़ा है बेटा, तो मैं आपको बता दूं मैंने 55 क्लासों में ये चैप्टर समाप्त किया था। 2 महीने में बेटा मैंने ये चैप्टर समाप्त किया था, बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर के हाई लेवल तक आपको पढ़ाया था। अगर आपने चैप्टर नहीं पढ़ाया तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं, आप जाकर पढ़ सकते हैं। उसके बाद में बेटा अगर आप इस चैप्टर के क्वेश्चन करोगे तो लगभग मैं गारंटी के साथ वादा करता हूँ 95% क्वेश्चन जो मैंने पढ़ाया है उसमें से आप हल कर सकते हो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। तो सोच सकते हो मैंने कितना अच्छा कंटेंट उपलब्ध कराया है। हर रोज सुबह 6 बजे बेटा मैं biology का एक बेहतरीन क्वेश्चन कम्युनिटी पोस्ट में डालता हूँ। ये वो क्वेश्चन होता है जो आपसे आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में तो पहले पूछा गया होता है या आगे पूछे जाने की संभावना रहती है। और इस क्वेश्चन का आंसर हर रोज 100, 200, 300, 400 स्टूडेंट देते हैं। आप भी दीजिए बेटा, ताकि biology के बेहतरीन क्वेश्चनों पर आपकी पकड़ बनी रहे और आपकी एग्जाम में बेटा वो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जरूर। सुबह 7 बजे मैं आपको थ्योरी पढ़ा रहा हूँ biology की। biology के मैंने बहुत सारे चैप्टर करवा रखे हैं, बहुत सारे चैप्टर के MCQ क्वेश्चन करवा रखे हैं, नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। सुबह 6-7 बजे वाले बैच में बेटा मैं आपको मस्कुलर सिस्टम करवा रहा हूँ। मस्कुलर सिस्टम वाला चैप्टर समाप्त हो चुका है भैया। आज सुबह, सॉरी आज नहीं कल वीडियो आएगी मस्कुलर सिस्टम के महत्वपूर्ण प्रश्नों की, यानी कि मैंने अभी आज वीडियो शूट की थी तो मस्कुलर सिस्टम से जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं बेटा वो सभी क्वेश्चन मैंने आपको करवाए हैं। तो सुबह वाला बैच भी ज्वाइन नहीं किया तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए। कुछ नहीं करना है, 1 रुपये देने की आवश्यकता नहीं है बेटा, सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, जिससे आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए, और कुछ नहीं करना आपको। और ये शाम 7 बजे वाला जो बैच है ना बेटा, ये रेलवे वाले बच्चों के लिए है। आप रेलवे की किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, चाहे ग्रुप डी की हो, एनटीपीसी हो, एएलपी टेक्नीशियन हो, जेई की एग्जाम हो, या सीनियर सेक्शन इंजीनियर की हो, पैरामेडिकल की हो, या फिर आरपीएफ कांस्टेबल या एसआई की, किसी की भी एग्जाम हो, बेझिझक होकर biology की जिम्मेदारी मेरे पे छोड़ दीजिए। बस यहाँ ज्वाइन कर लीजिए और कुछ नहीं, आपसे मैं 1 रुपये नहीं ले रहा, सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करना है और मस्त पढ़ो चीज़ों को, बिल्कुल आसान भाषा में पढ़ा रहा हूँ भैया, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। हाँ, तो हम इसके बारे में बात कर रहे थे बेटा। एड्स की फुल फॉर्म क्या होती है? Acquired immunodeficiency syndrome. Acquired का मतलब होता है अर्जित करना, इम्यून का मतलब होता है इम्यून सिस्टम से प्रतिरक्षी तंत्र, ऐसा तंत्र जो आपको बीमारियों से बचाता है। डेफिशिएंसी का मतलब कमी, यानी कि आपके इम्यून सिस्टम में, आपके प्रतिरक्षी तंत्र में कमी हो जाती है जैसे ही आपको बीमारी अर्जित हुई। और क्या होगा, सिंड्रोम का मतलब होता है बहुत सारी बीमारियों के लक्षण आपको एक साथ देखने को मिल जाएंगे। तो ऐसी बीमारी को कहा जाता है एड्स। ये एक वायरस से होने वाली बीमारी है, और किस वायरस से होती है? तो ह्यूमन HIV virus से होती है, ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस के कारण होती है। इतनी बात समझ में आ गई आपको? ओके, तो आशा करता हूं ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा बेटा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अब चलते हैं भैया नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 73 की ओर। चले भैया, ओके।
देखिए भैया, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 73 की। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है भैया। देखिए क्वेश्चन नंबर 73 कहता है कि पीलिया किससे संबंधित रोग है। आपके ऑप्शन है बेटा, ऑप्शन नंबर ए गुर्दे से, ऑप्शन नंबर बी है अग्नाशय से, ऑप्शन नंबर सी है यकृत से, ऑप्शन नंबर डी है फेफड़ों से। बताइए किससे संबंधित है। ये क्वेश्चन भी आपसे rrb je में पूछा गया है 14/12/2014 को। सेम क्वेश्चन है बेटा, तीन को तीन ही एक ही एग्जाम के क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बेटा ऑप्शन नंबर सी यकृत। देखिए लीवर के बारे में जानते हो आप, लीवर, इसे आप यकृत भी कह दीजिए या फिर जिगर कह दीजिए, बात एक ही। इस लीवर से बेटा एक जूस का निर्माण होता है और उस जूस का नाम है बाइल जूस। क्या नाम है? Bile juice. Hindi में कहा जाता है बेटा पित्तरस। इतनी बात समझ में आ गई। इस बाइल जूस का निर्माण होता है बेटा लीवर में, ठीक। प्रतिदिन 700 से 800 ml प्रति डे इसका निर्माण होता है। हर हमेशा 24 घंटे भैया इस लीवर से इस बाइल जूस का निर्माण हो रहा होता है। इसका रंग होता है बेटा हरा और इसका पीएच मान होता है 7.5 से लेकर के 8.5। तो इसकी प्रकृति कैसी हो जाएगी? तो इसकी प्रकृति हो जाएगी बेटा क्षारीय। कैसी हो जाएगी? क्षारीय हो जाएगी। इतनी बात क्लियर है। इस बाइल जूस में बेटा दो प्रकार के पिगमेंट मौजूद होते हैं, लेकिन इनको बताने से पहले बेटा मैं आपको और चीजों के बारे में बताना चाहता हूं। जैसे कि बाइल जूस का निर्माण कहाँ होता है? तो लीवर में होता है, यकृत में होता है। ये तो हो गया बेटा इसका निर्माण। लेकिन ये जमा कहाँ होता है, स्टोर कहाँ होता है बेटा? तो भैया पित्ताशय में होता है। कौन जमा होता है? ये बाइल जूस, ये पित्तरस कहाँ पर? पित्ताशय में जमा होता है और कार्य करता है बेटा छोटी आंत में जाकर के। और राजस्थान पुलिस में एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि बाइल जूस का निर्माण कहाँ होता है, तो बेटा बाइल जूस का निर्माण होता है आपके लीवर में। और यही क्वेश्चन बेटा बहुत सारे एग्जामों में पूछे गए हैं घुमा फिरा करके, बाइल जूस कहाँ जाकर के स्टोर होता है, तो पित्ताशय में जाकर के स्टोर होता है। इन बातों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बाइल जूस में बेटा दो पिगमेंट होते हैं, दो प्रकार के पित्त वर्णक पाए जाते हैं। एक पाया जाता है बिलीरुबिन और एक पाया जाता है बिलीवर्डिन। ये जो बिलीरुबिन पिगमेंट है बेटा ये पीला रंग देता है। कौन सा रंग देता है? पीला रंग देता है। आपने को पता होगा बेटा आपका जो प्लाज्मा होता है, अब ये प्लाज्मा कहाँ होता है? प्लाज्मा होता है बेटा ब्लड में। इसका रंग होता है बेटा हल्का पीला। वो किस पिगमेंट के कारण होता है बेटा? वो लीवर में पाए जाने वाले इसी बिलीरुबिन पिगमेंट के कारण होता है। और मैं आपको बता दूं बेटा, जब ये जब ये बिलीरुबिन पिगमेंट ज्यादा बन जाता है तो ये क्या होता है बेटा, हमारी आंखों में जाकर के जमा होता है, हमारी त्वचा में जाकर के स्टोर हो जाता है, जिसके कारण आपको हमारी त्वचा या आंख पीली पीली सी दिखाई देने लग जाती है। और इसी रोग को कहा जाता है पीलिया, इसे जॉन्डिस कहा जाता है बेटा इंग्लिश में। तो इस पीलिया रोग का संबंध किससे है बेटा? लीवर से है, यकृत से। तो आशा करता हूं बेटा ये सारी की सारी ही कहानी आपको समझ में आ गई होगी, अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो। अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो ये सारी की सारी ही कहानी आपको समझ में आ गई होगी। तो पीलिया का संबंध किससे है बेटा? यकृत से, यकृत से। आ गया मजा, समझ में आ गई सारी चीजें? ओके, अब चलते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इस रोग से संबंधित ही है भैया नेक्स्ट क्वेश्चन, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ले लिया आपने? ओके। देखिए भैया अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 74 की। सेम क्वेश्चन आ गया बेटा, ये भी आपसे पूछा गया है RRB je में 25/5/2019 को। पीलिया फिर डॉट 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 है की एक बीमारी है, आपको बताना है किस अंग की एक बीमारी है। ऑप्शन नंबर ए है फेफड़ा, ऑप्शन नंबर बी है किडनी, ऑप्शन नंबर सी है यकृत, ऑप्शन नंबर डी है हृदय। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? यकृत भैया। अभी मैंने पिछले ही क्वेश्चन में बेटा सारी जानकारी दी है। तो आज कुछ काम है बेटा, मुझे कहीं पर जाना है, तो आज बस 20 मिनट की ही क्लास है, क्वेश्चन नंबर 74 तक ही रहेंगे, कल से हम क्वेश्चन नंबर 75 से स्टार्ट करेंगे। तो बेटा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम। चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाना बेटा, ठीक है? Okay bye.